महिला प्रीमियम लीग के पहले सीज़न की धमाकेदार शुरुआत हो चुकी है। लीग में 5 मार्च को दो बड़े मुकाबले खेले गए। इनका दूसरा मुकाबला गुजरात जायंट्स और यूपी वॉरियर्स के बीच डीवाई पाटिल स्टेडियम में खेला गया, जिसमें यूपी वॉरियर्स ने तीन विकेट से शानदार जीत हासिल की। गुजरात जायंट्स के खिलाफ इस मैच में जीत दर्ज करने के बाद यूपी वॉरियर्स की खिलाड़ी किरण नवगिरे इस वक्त सोशल मीडिया में अपने खास अंदाज के लिए छाई हुई है। दरअसल किरण नवगिरे जिस बल्ले से इस मैच में बल्लेबाजी कर रही थी, उस पर महेंद्र सिंह धोनी का नाम लिखा हुआ था, जिसकी तस्वीरें सोशल मीडिया में जमकर वायरल हो रही हैं। वहीं मैच की बात की जाए तो गुजरात जायंट्स ने पहले बल्लेबाजी करते हुए हरलीन देओल के छियालीस रनों की मदद से 170 रनों का टारगेट सेट किया। लक्ष्य का पीछा करने उतरी यूपी वॉरियर्स शुरुआत में जल्दी विकेट गंवाती हुई नज़र आई, लेकिन फिर किरण नवगिरे ने तिरालीस गेंदों में पांच चौकों और दो छक्कों की मदद से तिरपन रनों की मैच विनिंग पारी खेली। किरण नवगिरे की शानदार बल्लेबाजी के दौरान जिस चीज़ ने सबका ध्यान खींचा वह था उनका बैट, जिस पर महेंद्र सिंह धोनी का नाम लिखा हुआ था। किरण के बल्ले पर M S D zero seven लिखा हुआ था। किरण ने अपने इस अंदाज से जग ज़ाहिर कर दिया कि वह धोनी की कितनी बड़ी फ़ैन हैं। कई मौकों पर वो ये बता भी चुकी हैं कि वो धोनी की सबसे बड़ी फ़ैन हैं। वहीं बात गुजरात जायंट्स और यूपी वॉरियर्स के बीच मैच की करें तो किरण नवगिरे ने अपनी शानदार बल्लेबाजी से टीम को जीत तक पहुंचाया। यूपी वॉरियर्स ने ग्रेस हैरिस के नाबाद उनसठ रनों की पारी और सोफी एक्लेस्टोन के बाईस रनों की नाबाद पारी के दम पर टूर्नामेंट की पहली जीत हासिल कर ली है। यूपी की टीम आगे भी अपना यही फॉर्म बरकरार रखना चाहेगी।